नमस्कार दोस्तों, मैं सागर कुमार आपका स्वागत करता हूं सेंसिबल के इस नए Hindi daily market analysis video में। चलिए शुरू करते हैं हमारा मार्केट एनालिसिस। सबसे पहले देखेंगे जो हमने लास्ट एनालिसिस किया था कैसा टर्नआउट हुआ है, बात करेंगे आगे मार्केट किस तरीके का हो सकता है। तो <clears throat> दोस्तों आपको याद होगा कि हमने आ, यहाँ पर हमने कुछ एनालिसिस किया था, इस दिन हमने कुछ एनालिसिस किया था। और हाँ और हाँ I am really sorry, मैं अभी कुछ दिनों से वीकली एनालिसिस नहीं बना पा रहा हूँ बिकॉज मैं कुछ अभी मोस्ट ऑफ दी दो चार वीकेंड से मैं थोड़ा बाहर भी हूँ और थोड़ा घर का भी कुछ काम काज चल रहा था, तो उस वजह से मैं आ, नहीं बना पाया। परंतु अब रेगुलरली वीडियोज़ आना शुरू हो जाएंगे, वीकली एनालिसिस मैं अपलोड कर दिया करूँगा। तो दोस्तों आ, आ, सबसे और मुझे बहुत बहुत अच्छा लगा कि आप लोगों ने ये कहा कि आ, आ, मतलब बुरा भी लगा कि मैं नहीं बनाया, परंतु मुझे अच्छा लगा कि एटलीस्ट आप लोग इंतज़ार करते हैं वीडियोस का, तो ये बहुत अच्छा लगा सुनकर। तो चलिए एनालिसिस शुरू करते हैं। तो यहाँ पर हमने कहा था कि अभी मार्केट में एंटर करने का कोई मतलब नहीं है, क्योंकि यहाँ पर आपको कोई अच्छी प्राइस मार्केट नहीं दिखाई देगी, ना ही आपको अच्छा स्टॉप लॉस लेवल मार्केट में दिखाई देगा। सबसे पहला सवाल हमें यही पूछना होता है कि बॉस हम स्टॉप लॉस कहाँ डालेंगे, ठीक है। अब वो एक अच्छा लेवल हमें मार्केट में अभी मिलेगा नहीं, ठीक है। तो हमने कहा था अगर आपके पास शॉर्ट्स हैं पहले से तो आप मार्केट में होल्ड करके रखिए उनको, और हम मार्केट में थोड़ा या तो एक मार्केट में साइडवेज मार्केट देखेंगे या फिर मार्केट में थोड़ा एक पॉज ढूंढेंगे, उसके बाद मार्केट में हम ट्राई करेंगे अगली अपॉर्चुनिटी का, ठीक है। अभी Nifty अगर आप देखेंगे तो Nifty ऑलमोस्ट 50 डीएमए के आसपास ट्रेड कर रहा है। ये है 50 डीएमए, ठीक है, इसी के आसपास Nifty ट्रेड कर रहा है। BankNifty अगर आप देखेंगे तो BankNifty भी 100 और 50 डीएमए के बीच में ट्रेड कर रहा है। ये 50 डीएमए है और ये 100 डीएमए है, ये 50 है, ये 100 है, ये मैं लिख देता हूँ, ठीक है। तो इसी के बीच में अभी BankNifty ट्रेड कर रहा है। तो अभी एक हमारे पास बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी मुझे आती हुई दिखाई दे रही है कि यहाँ या तो यहाँ से आप देखें, एक पॉइंट आप देखेंगे तो Nifty, BankNifty या जो भी चार्ट्स हैं मार्केट में, वो किसी सिमिलर जगह पर ही आके सपोर्ट या रेजिस्टेंस मार्केट में लेते हैं। ये एक यहाँ पर मुझे दिखाई दिया। जैसे कि इसका कहने का मेरा क्या मतलब है वो मैं आपको बता देता हूँ। आपको याद होगा कि जब हमने मार्केट में, जब ये बुलिश मूव मार्केट में आया था, तो हमने कहा था कि बॉस 19,600 वो लेवल है जहां से मार्केट अगर बाहर निकलता है तो हम मार्केट में एक स्ट्रॉन्ग रैली देख सकते हैं। और जब एक्चुअल में मार्केट ने इस कैंडल पर 19,600 के ऊपर क्लोजिंग दिया था, जो कि इस कैंडल का ऑलमोस्ट हाई था, ठीक है, एग्जैक्टली 19,600 नहीं था परंतु उसी के आसपास था इसका हाई। तो हमने कहा था कि इस कैंडल के ऊपर एक बार मार्केट क्लोज कर जाए, उसके बाद मार्केट में आपको एक अच्छी रैली मार्केट में देखने को मिलेगी, ठीक है। और आप अगर मार्केट में आप देखेंगे तो यहाँ पर ऑलमोस्ट आप ये ही 19,600 पर मार्केट ने दो बार रेजिस्टेंस लिया, यहाँ से ब्रेकआउट दिया और इसी जोन के आसपास मार्केट ने आज हॉल्ट किया है, ठीक है। 19,600 के आसपास ही मार्केट ने अपने ये डोजी कैंडल यहाँ पर बनाया है। अब डोजी दो तरीके से हो सकती है, ठीक है, दो तरीके से बिहेव कर सकती हैं। एक तो मार्केट में डोजी क्या लाती है, रिवर्सल लाती है, ठीक है, ये सबसे पहले। दूसरा क्या होता है, डोजी कंटिन्यू करती हैं ट्रेंड को, कंटिन्यू करवाती हैं ट्रेंड को। तो यहाँ पर ये किस तरह की डोजी बनी है ये हमें थोड़ा मार्केट से फिगर आउट करना पड़ेगा, और फिगर आउट करने का केवल एक ही तरीका है कि मार्केट आपको खुद बताए कि ये किस तरीके की मार्केट में डोजी है। अभी देखिए मेरे लिए जब तक कि देखिए जब तक कि मार्केट क्या करेगा, मैं सबसे पहले आर्ली चार्ट पर चला जाता हूँ, ठीक है। अब यहाँ पर आप देखेंगे तो मैं आपसे यही कह रहा हूँ कि बहुत दिन से मार्केट कंटिन्यूसली नीचे गिरे जा रहा है, कोई भी आपको price action market में नहीं दिख रहा है, जिगजैग मूव जिगजैग मूव नहीं दिख रहा है मार्केट में। जिस तरीके से मार्केट ऊपर गया था उसी तरीके से मार्केट ने यहाँ तक की रैली तय कर ली है, ठीक है। अभी यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, एक फिबोनाची डाल देता हूँ आपके लिए कि मान लीजिए यहाँ से मार्केट में एक फॉल आया है, ठीक है, तो जब तक कि मार्केट 19,000 50%, ये ना 50% मार्क है, 19,900 के ऊपर मार्केट नहीं निकलेगा, इसके ऊपर मार्केट price action नहीं बनाता है, तब तक हम मार्केट को बुलिश नहीं मानेंगे, ठीक है। ये हम दृढ़ संकल्प लेके मन में चल रहे हैं, ओके। तो जब तक कि मार्केट 19,900 के ऊपर नहीं जाएगा, इसके गैप के, ये जो गैप मार्केट ने बनाया है, ठीक है, इस गैप के जब तक मार्केट ऊपर नहीं ट्रेड करेगा तब तक हम मार्केट में एग्रेसिव बुलिश, बुलिश पोजीशंस नहीं लेंगे मार्केट में, ठीक है। ये हमारा सबसे पहला वादा हुआ अपने आप से, ठीक है। अब यहाँ से मे बी क्या हो सकता है, किस तरीके का मार्केट टर्न आउट, टर्न आउट हो सकता है, देखिए एक मैं आपको कॉन्सेप्ट और बताता हूँ, ठीक है। ये मैं आज ही कुछ इस चीज़ पे विचार कर रहा था कि जब जब मार्केट में देखिए क्या होता है ना कि ये जब मार्केट स्लो स्टडी ऊपर, मतलब धीमे धीमे ऊपर जा रहा है, यहाँ पर मार्केट धीमे धीमे ऊपर जा रहा है। देखिए एक जनरल मार्केट की फिलॉसफी बताता हूँ मैं, ठीक है। एक आर्ली चार्ट पर ही चलते हैं, वहाँ पर अच्छे से क्लियर हो जाएगा कॉन्सेप्ट। अब देखिए जैसे मार्केट यहाँ पर जिगजैग जिगजैग चल रहा था तो बहुत से लोग मार्केट फॉलो करना छोड़ देते हैं, मार्केट को मतलब मार्केट को ट्रेड करना छोड़ देते हैं, अ, मतलब ट्रेड करना भी नहीं चाहिए वैसे जिगजैग मार्केट में, परंतु बहुत से लोग क्या है ना मार्केट फॉलो करना छोड़ दे। देखिए ट्रेडर्स क्या होते हैं ना, दो तीन तरीके के होते हैं, ठीक है। मार्केट में पहले ट्रेडर आ जाते हैं जो कि रेगुलर ट्रेडर है मार्केट में, ठीक है, जो रेगुलरली मार्केट में ट्रेड करता है। दूसरे होते हैं ओकेजनल ट्रेडर, ठीक है। ओकेजनल ट्रेडर्स क्या होते हैं कि जो प्रोफेशनली ओकेजनल, जो कि भाई मार्केट में अपॉर्चुनिटी अच्छी दिखेगी तो ट्रेड लेंगे, नहीं तो ट्रेड नहीं लेंगे, ठीक है। तीसरी टाइप के क्या होती है, आम जनता होती है, ठीक है। अब जनता क्या रहती है, जनता में आ, क्या कॉमन बात होती है, अब ये लोग वो होते हैं जो मार्केट में जैसे मार्केट इंटरेस्टिंग मूव अगर नहीं कर रहा है, ठीक है, तो मार्केट में अगर कोई भी इंटरेस्टिंग मूव अगर मार्केट में नहीं हो रहा है तो वो लोग क्या करेंगे, यहाँ पर ट्रेड करना छोड़ देंगे, आ, मतलब फॉलो करना छोड़ देंगे मार्केट को। और फिर जब मार्केट कुछ समय के बाद एकदम से ब्रेकआउट देता है तो यहाँ पर जब इस दिन मार्केट को, अब चूंकि वो रेगुलरली ट्रेड कर नहीं रहे हैं, ठीक है, तो वो लोग क्या करेंगे, जब ये दो दिन मार्केट बहुत स्ट्रांगली मूव कर जाएगा तब उनको मतलब मार्केट में फिर क्या होता है कि स्क्रीनशॉट्स आने लगते हैं सोशल मीडिया पर, क्योंकि ट्रेंडिंग मार्केट किसको नहीं पसंद है, ठीक है। तो इस टाइम पे फिर क्या है कि मार्केट में और यार मार्केट बहुत अच्छा मूव किया, मार्केट बहुत अच्छा मूव किया, खबरें आने लगती हैं। फिर यहाँ पर यहाँ कहीं पर एंट्री होती है फिर से उन रिटेल ट्रेडर्स की, आम जनता की। फिर मार्केट वापस क्या करता है, जिग जैग जिग जैग जाना शुरू कर देता है और यहाँ पर फिर होने लगते हैं लॉसेस, ठीक है। और फिर वो मार्केट से हताश होकर फिर से बंद कर देता है कि बॉस अभी फॉलो नहीं करेंगे, मार्केट फिर से बेकार हो गया है अभी, अब ट्रेड नहीं करेंगे, फिर से अभी ट्रेडिंग है, जब मार्केट फिर से आ गया इंटरेस्टिंग तब ट्रेड करेंगे। फिर मार्केट क्या करता है, यहाँ पर यहाँ पर फिर से मार्केट एक ब्रेकआउट देता है और एक शट से एक बढ़िया ट्रेंड देता है। फिर से लोगों की एंट्री होती है और मार्केट फिर से zig zag zig zag zig zag हो जाता है। फिर से लोग छोड़ देते हैं और फिर से मार्केट ब्रेकआउट देता है, ठीक है, और फिर लोग वापस आते हैं। तो फिर से मार्केट ये जिग जैग जिग जैग मोमेंटम में चला जाता है। मार्केट कोई भी स्ट्रॉन्ग ट्रेंड नहीं देता है यहाँ पर। फिर मार्केट यहाँ पे बीच बीच में मार्केट ने ट्रेंड दिए, फिर मार्केट थोड़ा जिग जैग हो गया, ठीक है, फिर मार्केट जिग जैग हो गया। अब जब इसके बाद, इस चीज़ के बाद मार्केट जब ब्रेकआउट देता है, अब क्या होता है, यहाँ पर फिर से वही चीज़ रिपीट होती है कि यहाँ से मार्केट ने दो तीन दिन बहुत, दो दिन बहुत अच्छा ट्रेंड किया, फिर अगले दिन फिर से थोड़ा जिग जैग चला गया क्योंकि लोगों के पास खबर पहुँच गई, ठीक है, फिर से मार्केट यहाँ पर जिग जैग हो गया, आगे आगे जिग जैग हो गया। ऐसा ही कुछ कुछ फिर से हुआ, ठीक है। मार्केट में एक गैप डाउन ओपनिंग हुई, यहाँ तक सब कुछ सही चल रहा था, फिर यहाँ पर गैप डाउन ओपनिंग होती है, मार्केट नीचे चला जाता है, ठीक है, फिर से गैप डाउन ओपनिंग हुई, फिर मार्केट नीचे चला गया। अब लोगों में क्या इंटरेस्ट जाग गया कि मार्केट में क्या हो रहा है, तो फिर मार्केट फिर से zig zag zig zag zig zag momentum करने लगा, ठीक है। ये आप देखेंगे वहाँ पर ये पैटर्न पाएंगे आप, जहाँ जिस जिस फेज में आपको ट्रेंडिंग मार्केट दिखाई देगा आपको वो यही यही पैटर्न मार्केट में दिखाई देगा। और वो सिंपल इसीलिए क्योंकि मार्केट के साइकिल्स होते हैं और जब हम मार्केट में एंट्री के ले रहे होते हैं तो हम गलत टाइम पे गलत साइकिल में मार्केट में एंट्री ले रहे होते हैं, ठीक है। तो अपने आप को उस टाइम के लिए बचा के रखना है, अपने कैपिटल को उस टाइम के लिए, अपनी एनर्जी को, अपने कॉन्फिडेंस को उस टाइम के लिए बचा के रखना है जब मार्केट में ट्रेंड आएगा। तो उसके लिए मार्केट में आपको या तो क्या कर सकते हैं आप, कैसे भाई हमें कैसे पता चलेगा कि मार्केट में ट्रेंड आ रहा है, ये आ रहा है, एटलीस्ट हमें स्विंग्स तो पता है, ठीक है, 19,600 पता है, 19,800 पता है, रिसेंट स्विंग तो हमें पता चली गए, ठीक है। यहाँ पर हमने एक हमने एनालिसिस करा कि बॉस 19,900 के ऊपर जब जाएगा तब हम मार्केट में प्लान करेंगे। एक छोटा मोटा ट्रेड मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि एक स्विंग हाई है, एक स्विंग लो बनाया, यहाँ पर स्विंग हाई बनाया, ऑलमोस्ट मार्केट यहाँ कहीं पर टिका हुआ है। यहाँ से अगर मार्केट ऊपर जाएगा तो 19,800 क्रॉस करेगा। या यहाँ पर मैं क्या लगा सकता हूँ, अलर्ट, ठीक है, nineteen thousand six, nineteen thousand eight hundred के अलर्ट लगा सकता हूँ। मान लीजिए आप 24 घंटे या पूरा टाइम मार्केट में एक्टिव नहीं रह सकते हैं तो एटलीस्ट आप अलर्ट तो लगा सकते हैं। 19,600 के अलर्ट लगा दीजिए। जब भी मार्केट यहाँ कहीं पे नीचे जाएगा तो एटलीस्ट आपको पता होगा कि हाँ अभी मुझे मार्केट को फॉलो करना है, मार्केट को देखना है कि मार्केट क्या कर रहा है, ठीक है। और मेरे हिसाब से अगर आप मार्केट में अगर रेगुलरली ट्रेड भी नहीं करते हैं तो एटलीस्ट कुछ एक मतलब मार्केट में आधा घंटा एक घंटा अगर आप ये डेली मार्केट एनालिसिस शो देख रहे हैं तो उसका मतलब ये है कि आप ट्रेड करना चाहते हैं, मार्केट में कुछ ना कुछ करना ही चाहते हैं ना, ट्रेड करना चाहते हैं, इसलिए आप देख रहे हैं। तो आप मार्केट को आधा घंटा रोज़ दे दीजिए कि बॉस मैं शाम में रोज़ बैठूंगा, एक घंटा बैठूंगा, एनालिसिस मत देखिए, मतलब एनालिसिस देखना हो देखिए, नहीं देखना हो लेकिन खुद भी लेके बैठिए मार्केट को, जिससे क्या होगा कि आप उसके टच में रहेंगे, ठीक है। आपका कोई लॉस हो गया है मार्केट से आप, तो आप दूरी मत बना, एकदम इतनी दूरी मत बना लीजिए कि फिर आपको कैचअप करने में टाइम लगे, ठीक है, फोमो फील हो जब मार्केट मूव कर जाए तो, ठीक है। लॉस अगर हो गया मार्केट से बिल्कुल बिल्कुल दूरी बना के रखनी चाहिए, ट्रेड नहीं करना चाहिए, लेकिन मार्केट के टच में रहिए एटलीस्ट। मार्केट आवर्स में मत देखिए, मार्केट आवर्स के बाद में देखिए मतलब मार्केट को, ठीक है। तो ये थोड़ा बहुत ज्ञान था जो मैंने दे दिया आपको। अब हम बढ़ते हैं हमारे जनरल मार्केट एनालिसिस की तरफ। देखिए तो Nifty अगर आप देखेंगे अभी, तो मैं अभी यहाँ पर कोई भी ट्रेड पर्टिकुलरली लेना नहीं चाहता हूँ। देखिए अब क्यों नहीं लेना चाहता हूँ, अनलेस मार्केट 19,600 का लेवल क्रॉस करेगा, ठीक है। जब मार्केट 19,600 का लेवल क्रॉस करेगा, कौन सा लेवल है, 19,600 का स्विंग है, और एक यहाँ पर छोटा मोटा ट्रेड बन सकता है 19,800 पर। 19,800 पे क्यों? क्योंकि यहाँ पर मार्केट थोड़ा बहुत ट्राई करने की कोशिश करी, फिर से मार्केट ने ट्राई करने की कोशिश करी, यहाँ पर फिर से ट्राई करने की कोशिश करी। अब फिर से अगर मार्केट ऊपर जाएगा तो सबसे पहला मुझे लगता है कि यहाँ पर एक रेजिस्टेंस तो लेगा, क्योंकि काफ़ी टाइम बाद जा रहा है, ठीक है। तो यहाँ से एक रेजिस्टेंस लेने के बाद मार्केट फिर से अपसाइड पर इस तरीके से मूव कर सकता है कि यहाँ पर गया, यहाँ से गया, फिर एक लो बना के मार्केट अपसाइड पर, ये एक जो छोटा सा price action यहाँ पर बन रहा है ना, ये लोअर हाई का, अ, मतलब हायर लो का price action जो बन रहा है, ये थोड़ा सा मार्केट को अपसाइड पर पुश कर सकता है, ठीक है। लेकिन एक्चुअल बुलिशनेस आएगी जब ये मार्केट गैप से ऊपर निकल जाएगा, तब मार्केट में थोड़ा बहुत मार्केट में बायर्स आना पसंद करेंगे, मार्केट में ख़रीदारी करना पसंद करेंगे, ठीक है। देखिए ये हमारी सोच है, या कह लीजिए कि आ, जैसे मैं हमेशा आपसे कहता हूँ कि भैया अगर मार्केट में 100 रुपये का मोमेंटम हो रहा है तो आपका टारगेट होना चाहिए बहुत 60 रुपये लेने हैं हमको, ठीक है। 60 का हम पकड़ लें बहुत हो गया, 100 का 100 नहीं पकड़ पाएंगे हम, ठीक है। किसी दिन 80 हाथ में आ गया तो वाह क्या किस्मत है, ठीक है, ये बोलना। तो अभी अगर मैं कल फिर Nifty की एक्सपायरी भी है तो वो हम देख लेते हैं। देखिए अभी यहाँ पर Nifty में अगर मार्केट यहीं कहीं बीच में रहता है, इस जोन के बीच में रहेगा, मेरे लिए 19,800 से 600 मेरे लिए थोड़ा साइडवेज जोन ही है। यहाँ पर मार्केट में आपको कोई भी डायरेक्शनल मूव नहीं मिलेगा। मार्केट आपको इस तरीके से ऊपर जाएगा, फिर नीचे आ जाएगा, ऊपर जाएगा, फिर नीचे आ जाएगा, थोड़ा यहाँ पर तड़पाएगा, फिर उसके बाद अगर मार्केट को ब्रेकआउट देना होगा तो देगा, ठीक है। तो 19,800 के ऊपर ही हम कुछ मार्केट में छोटा मोटा बुलिश पोजीशन लेंगे, ऐसा नहीं कि एकदम चप से चिपका दिया सारा का सारा, मतलब सौ के सौ एकदम ऑर्डर चप दिए, है ना, वैसा नहीं करना है। और अगर Nifty में अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर आपके लिए 19,800 पर ही सबसे ज़्यादा Open Interest क्रिएटेड है, तो मतलब 19,800 तो ये क्रॉस करने से इस एक्सपायरी में मुझे नहीं लग रहा है ये क्रॉस कर पाएगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर फिर से जब जाएगा तो यहाँ पर फिर से इस रेजिस्टेंस टाइप का मिलेगा। तो देखते हैं किस तरीके का डेवलप होता है कल के परसों के सेशन में मार्केट, ठीक है। BANKNIFTY अगर हम देखेंगे तो BANKNIFTY के लिए अभी 45,000 स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस बना हुआ है, 45,000 स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस बना हुआ है कि यहाँ पर अगर मार्केट इसके नीचे मार्केट जब से तोड़ा है, इसके ऊपर ट्राई कर, इसके ऊपर जाने की मार्केट कोशिश तो बहुत कर रहा है लेकिन जा नहीं पा रहा है। तो जब इसके ऊपर मार्केट जाएगा तब भी मैं यहाँ पर देखिए मैं बुलिश कब होऊंगा, यहाँ पर भी 50% हम निकालते हैं फिबोनाची से, या फिर हम सिंपली ऐसे भी निकाल सकते हैं कि यहाँ से अगर मार्केट नीचे आया यहाँ तक तो अराउंड 45,500 के आसपास, ठीक है, 45,500 के आसपास यहाँ कहीं पर इसके ऊपर जब मार्केट निकलेगा 45,400, 45,500 के ऊपर जब निकलेगा तब हम मार्केट मानेंगे कि हाँ अभी थोड़ा बहुत मार्केट बुलिश बनने की कोशिश कर रहा है। नहीं तो क्या है ना, आ, नहीं और क्या आपको इंडिकेशन मिल सकता है, देखिए जब जब मार्केट में डाउनफॉल आया है तो आपको ये देखना है कि आपको इंडिकेशन कैसा देता है मार्केट ब्रेकआउट देते वक्त या बुलिश मूव करने करते वक्त, ठीक है, ऐसे मूव, ठीक है, ऐसे मूव दिखेंगे आपको, ठीक है, ऐसे मूव मार्केट में दिखेंगे, बुलिश मूव दिखेंगे, स्ट्रॉन्ग बुलिश मूव्स मार्केट में आपको दिखाई देंगे। आप पीछे भी जाएंगे तो आपको ऐसे ही कुछ कुछ मार्केट में दिखाई देगा। जब मार्केट निकलने की कोशिश करता है तो बायर्स आके एक बार अपनी डोमिनेंस सेट करते हैं, या जब मतलब जिस भी जिस भी पार्टी जो भी डोमिनेंस सेट करना चाहती है वो एक स्ट्रॉन्ग मोमेंटम कर देती है पहले, ठीक है, उसके बाद मार्केट में उसको छोड़ देती है, फिर बाद में वापस अपना एक्शन में आती है, ठीक है। ऐसा आपको हर जगह देखने को मिलेगा। मार्केट में अगर सेलर्स भी आ रहे हैं तो सेलर बड़ी बड़ी कैंडल बनाना शुरू कर देंगे ताकि बायर्स जब तक कि उन वो उस कैंडल के ऊपर नहीं जाएंगे तब तक बायर्स को कॉन्फिडेंस नहीं आएगा ट्रेड लेने का, ठीक है। आ, तो BANKNIFTY में भी मेरे हिसाब से जब तक कि मार्केट इसी जोन में 44,400 से लेकर 45,000 इसके जोन के बीच में है तब तक आपको कोई भी बड़े ट्रेड्स मार्केट में नहीं दिखाई देंगे। अपसाइड पर मार्केट क्या करेगा, थोड़ा यहाँ पर टाइम पास करके अगर निकलता है तो छोटा मोटा ट्रेड लीजिएगा, बड़ा ट्रेड मत प्लान करिएगा, क्योंकि फिर से मार्केट में क्या है कि सौ दो सौ पॉइंट के बाद ये वाला जोन आ जाएगा जहाँ पर मार्केट ने एक ब्रेक ब्रेकआउट मतलब नीचे साइड पर ब्रेक दिया था, ठीक है। फिर ये 200 पॉइंट के बाद यहाँ पर एक गैप आ जाएगा, पेंडिंग गैप हो जाएगा, वहाँ पर मार्केट रेजिस्टेंस ले सकता है। Nifty बैंक अगर देखेंगे तो आपको 45,000 पर स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो थोड़ा सा यहाँ पर इंटरेस्टिंग सिनेरियो हो सकता है ये वाला, ठीक है। फिर Nifty अब चूंकि कल एक्सपायरी है तो हम डिस्कस कर लेते हैं कि फिर Nifty किस तरीके से बिहेव कर सकता है। तो देखिए सिंपल सा फिर Nifty में आपको ये दिखाई दे रहा होगा लेवल, कौन सा लेवल है ये, 19,920, ठीक है। एक और चीज़ मैं आपको बताता हूँ कि ये भी मैंने बहुत बार ऑब्जर्व किया है मार्केट में कि ट्वेंटी और एट्टी वाले जो लेवल हैं ये मार्केट में आ, बहुत रिस्पेक्ट होते हैं। अब इसका पीछे का रीज़न क्या है मुझे नहीं पता, ठीक है, इसका क्या लॉजिक है, क्या रीज़न है, मुझे कुछ नहीं पता, लेकिन मैंने ये बहुत बार देखा है कि ट्वेंटीज़ जैसे कि nineteen thousand nine twenty और नाइनटीन थाउजेंड एट एट्टी ऐसे लेवल्स मार्केट में बहुत रिस्पेक्ट होते हैं, ठीक है। जैसे आज भी आप देखेंगे, मैं बताना भी चाह रहा था थोड़े दिन से पहले से आपको, तो आज भी देखेंगे तो nineteen thousand seven twenty, nineteen thousand seven twenty level है, ठीक है। अपसाइड पर आप देखेंगे रेजिस्टेंस कहाँ पर है, नाइनटीन थाउजेंड नाइन ट्वेंटी पे, ठीक है। सेम Nifty में भी, खासकर Nifty में मैंने देखा ये Nifty फिन Nifty में अच्छे से फॉलो होते हैं। BankNifty क्या है कि थोड़ा बड़ा नंबर है तो वहाँ पर मैंने उतना नहीं देखा है, लेकिन आप Nifty में ज़रूर देखेंगे, जैसे सेवन ट्वेंटी पे यहाँ पर रेजिस्टेंस लिया है, ठीक है। अब यहाँ पर तो सिक्स हंड्रेड पर ही ले लिया, मतलब कुछ कुछ जगह पर आप देखेंगे तो आपको बहुत मिलेगा ऐसा कि जैसे आप टॉप भी अगर देखोगे, अगर जैसे यहाँ से जो रेजिस्टेंस आया वो नियर अबाउट नाइनटीन थाउजेंड टू ट्वेंटी के आसपास आया। देख रहे हैं ये जो हाई है इसका, इस कैंडल का जो हाई है ये नाइनटीन थाउजेंड टू ट्वेंटी के आसपास का है, नाइनटीन थाउजेंड टू हंड्रेड ट्वेंटी, ठीक है। यहाँ, यहाँ से मार्केट में ये नीचे आया है, ठीक है। तो ये मैंने एटी वाले भी देखे हैं, एटी, एटी वाले जो लेवल है वो भी आपको बहुत अच्छा यहाँ पर दिखाई देता है कि एटी वाले से भी मार्केट रेजिस्टेंस ले रहा है बहुत अच्छे से, ठीक है। बहुत बार मैंने ये चीज़ देखी है, ठीक है। जैसे ये, हालांकि ये तो राउंड नंबर से नाइनटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड से ही लिया है, ठीक है। तो आ, मतलब कई कई बार देखी मैंने, आ, ऐसा नहीं है कि ये रूल फॉलो ही फॉलो होता है, बिल्कुल ये मत लेके चलिएगा, लेकिन जस्ट एक ऑब्जर्वेशन बता रहा हूँ मेरा, मैं आपको कि मैंने देखा है कि आ, ट्वें-, ये ट्वेंटी के लेवल्स और जो एटी वाले लेवल्स हैं ये मार्केट में आ, थोड़ा अच्छे से काम करते हैं, ठीक है। अब उनके पीछे क्या लॉजिक है जैसे मैंने आपको बताया नहीं पता। फिर Nifty अब चूंकि कल एक्सपायरी है तो ये देख लेते हैं कि बॉस यहाँ से हमें लेवल कौन सा है, nineteen thousand two twenty, nineteen thousand sorry nineteen thousand nine twenty, ठीक है, नाइनटीन थाउजेंड नाइन ट्वेंटी नीचे पर नाइनटीन थाउजेंड सेवन ट्वेंटी। अब इसके बीच में अगर मार्केट में अगर फ्लैट ओपनिंग हो रही है एग्जैक्टली, ठीक है, फ्लैट ओपनिंग के केस में आप भूल जाइएगा कि अभी कोई बड़ा मोमेंटम होगा, अनलेस मार्केट क्या करता है धीमे धीमे चाल अपनी बढ़ाकर सेकेंड हाफ तक किसी जगह पे पहुंचता है, फिर साइडवेज जाकर अपसाइड पर ब्रेक करता है, या फिर मार्केट अपसाइड पर इस तरीके से ओपन हुआ, यहाँ पर ऊपर चला गया, फिर यहीं पर टाइम स्पेंड कर रहा है, अपसाइड पर ब्रेक दे रहा है, तो यहाँ पर एक छोटा ट्रेड आपको मिल सकता है जो कि आपको ये गैप तक का ही आपको टारगेट रखना है, क्योंकि अभी देखिए ट्वेंटी थाउजेंड का लेवल अगर मार्केट में है तो यहाँ से रेजिस्टेंस तो मार्केट ज़रूर ज़रूर लेगा, ठीक है। ट्वेंटी थाउजेंड के आसपास से मार्केट में रेजिस्टेंस आ सकता है, तो उसको थोड़ा सा ध्यान समझ के चलना है, ठीक है। तो बड़े ट्रेड अभी प्लान मत करिए, जैसा मैंने आपको कहा जो मार्केट साइकिल है उसको थोड़ा सा रेस्पेक्ट करिए। मार्केट में एक ट्रेंडिंग मूव आ चुका है और अभी थोड़ा सा मार्केट इस मूव को डाइजेस्ट करने की कोशिश करेगा।
डिसाइड करेगा कि इसको और कंटिन्यू रखना है या इसको रिवर्स करके हमें ऊपर जाना है। उसके लिए थोड़ा मार्केट में वेट करिएगा। मार्केट में अगर कोई गैप डाउन ओपनिंग होती है तो मार्केट में आपको अगर मार्केट लो क्रॉस करता है तब आपको मार्केट में विच इज़ 19,700 का लेवल अगर मार्केट क्रॉस करता है तो आपको फिर से मार्केट में एक सेलिंग देखने को मिल सकती है। तो यहाँ पर हम लोग ट्रेड प्लान कर सकते हैं। कोई बड़े ट्रेड मत प्लान करिएगा बुलिश साइड पर, ठीक है। बुलिश, बुलिश साइड पर कोई भी बड़े ट्रेड प्लान मत करिएगा अभी, ठीक है दोस्तों। तो <clears throat> कुल मिला के अगर एफ आई डेटा देखें तो आज के दिन थोड़ा बुलिश एक्टिविटी होती हुई दिखाई दी है कि कॉल भी बढ़े हुए हैं, पुट भी थोड़े बहुत डिक्रीज हुए हैं, ठीक है। फ्यूचर्स में हालांकि अभी भी सेलिंग लगी हुई है। नेट अगर OI देखा जाए तो अब फ्यूचर्स का नेट OI नेगेटिव दिखाई दे रहा है, ठीक है। एफ आई एस का नेट OI जो है फ्यूचर्स में वो नेगेटिव होता हुआ दिखाई दे रहा है, ठीक है। स्टॉक्स में सेलिंग है वो ठीक है, ठीक है। तो कुल मिला के मेरे हिसाब से Nifty BANKNIFTY दोनों थोड़े बेरिश दिखाई दे रहे हैं। मार्केट फॉल के बाद मार्केट ने एक पॉज लिया है, एक डोजी बनाया है। तो ये डोजी जो है हमें काफ़ी इंडिकेशन दे देगी कि किस तरीके का मार्केट हो सकता है। जब मार्केट डोजी एक कंटिन्यूशन की तरह एक्ट कर सकती है, इसके नीचे अगर मार्केट निकलता है तो हम मार्केट में एक ट्रेड प्लान कर सकते हैं, एक बड़ा मूव हमें मार्केट में देखने को मिल सकता है। परंतु वही है कि मार्केट में जो मंथली क्लोज है उसके भी होने का भी टाइम हो गया है, ठीक है। मतलब कुछ पाँच दिन बचे हैं अभी, पाँच दिन भी नहीं बचे हैं, एक दो तीन चार, चार दिन बचे हैं <laughs> चार दिन बचे हैं अभी। तो थोड़ा सा यहाँ पर जब मंथली क्लोज ये हो गया, हो जाएगा तब हम मार्केट में नेक्स्ट मंथ में एक अच्छा मोमेंटम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि मार्केट अपसाइड पर गया, नीचे आया, अपसाइड पर जाने की कोशिश करी, नहीं जा पाया, फिर नीचे आ रहा है, ठीक है। फिर Nifty के चार्ट पे हम लोग ये देख रहे हैं, ठीक है दोस्तों। तो अभी के लिए तो आ, मेरे हिसाब से थोड़ा सा अपने कैपिटल को, अपने कॉन्फिडेंस को बचा के रखिए मार्केट में मूवमेंट आने के लिए, ठीक है। dollar को अभी भी इग्नोर करके हमें चलना है। मुझे ऐसा लग रहा है बुलिश मूव यहाँ पर आ सकता है, लेकिन वही है कि स्टॉप लॉस कहाँ डालेंगे। ये रेड कैंडल बनी हुई है, जब तक इसके ऊपर नहीं जाएगा तब तक मैं ट्रेड आपको नहीं कह सकता हूँ करने के लिए यहाँ पर। तो अभी इसको इग्नोर ही करते हैं हम लोग, कोई सेंस नहीं है इसमें अगर। और देखिए मेरा सिंपल फंडा रहता है कि देखा अगर एक न, मतलब थोड़ा बहुत देखा मार्केट में अगर स्ट्रक्चर मुझे समझ आ रहा है तो ठीक है, आ, हम लोग ट्रेड ले सकते हैं। एल्स अगर नहीं समझ में आ रहा है, और मैं मुझे जैसा मैं आपको हमेशा बताता हूँ कि हमेशा ये देखिए कि स्टॉप लॉस कहाँ डालेंगे, आपको अपने सारे ट्रेड्स के जवाब मिल जाएंगे, कौन सा सही है कौन सा नहीं है, सारे ट्रेड के जवाब मिलेंगे। बस आपको ये पूछना है कि स्टॉप लॉस कहाँ डालना है, ठीक है। तो <clears throat> इसी के साथ हमेशा की तरह अपने कैपिटल को बचा के ट्रेड करिए, स्टॉप लॉस के साथ ट्रेड करिए, हेज के साथ ट्रेड करिए। Have a safe and happy trading with Sensibull. Bye bye.